प्राणाधार आत्मसंबंधी सुंदर साथ जी, कल की चर्चा में हमने सुना कि श्री जी विक्रम संवत 1735 में हरिद्वार के कुंभ के मेले में है। वहाँ वैष्णव के चार संप्रदाय, षट दर्शन के आचार्य, दस नाम सन्यासी, चार आश्रम, चार वर्ण इत्यादि के लोग और प्रतिनिधि उपस्थित हैं। उनमें से रामानुज मत ने श्री जी को अपनी पद्धति सुनाई और उस पद्धति में श्री जी ने क्या प्रश्न किया वो भी हमने सुना कि जग माहे की कही तुम, कहे वेद जगत को नाश, पिंड ब्रह्मांड दो प्रलय में तो कहाँ जीव को वास। आपने सब कुछ तो इस संसार के अंदर का ही बताया है और महाप्रलय में तो इसका नाश बताया गया है। ऐसी अवस्था में जब महाप्रलय में शरीर भी नहीं रहेगा, ब्रह्मांड भी नहीं रहेगा, तो जीव का निवास कहाँ रहेगा? अब श्री जी के इस प्रश्न के बाद निमानुज अथवा निम्बार्क मत के आचार्य अपनी पद्धति बताने लगे। महामती श्री लालदास जी कह रहे हैं, तब बोले निमानुज वेद इष्ट जप धाम। अब निमानुज मत के आचार्य कि वेद वो किसको मानते हैं अथवा कौन से वेद को मानते हैं, इष्ट किसे कहते हैं, जप किसे मानते हैं, धाम किसे मानते हैं, ये सारी पद्धति बता रहे हैं। कल हमने सुना कि निमानुज मत के जो आचार्य हैं वो कौन है। अब उन्होंने जब अपनी पद्धति बतानी शुरू की तो सबसे पहले कह रहे हैं मथुरा है साला सही। मथुरा को हम शाला मानते हैं। शाला का अर्थ क्या होता है? जहां कुछ समय के लिए रहा जाता है उसको शाला कहते हैं। जैसे हम पढ़ने के लिए जाते हैं तो वहां कुछ समय के लिए रहते हैं ना, छः घंटे के आसपास हम रहते हैं स्कूल में।
उसको हम पाठशाला कहते हैं। कभी हम कहीं यात्रा कर रहे हों और रात को ठहरने की आवश्यकता पड़ जाए तो धर्मशाला में ठहरते हैं। इसी तरह से शाला का तात्पर्य वहाँ जहाँ कुछ समय के लिए रुका जाए अथवा निवास किया जाए। वैसे शाब्दिक अर्थ तो घर होता है, शाला का शाब्दिक अर्थ घर होता है, पर अध्यात्म के क्षेत्र में देखा जाए तो जहाँ पर कुछ समय के लिए रह करके कोई लीला की गई हो उसको शाला कहते हैं। मथुरा, क्योंकि वैकुंठ बिहारी विष्णु भगवान की लीला का एक स्थान है। मथुरा में ही उन्होंने कंस सहित अनेक राक्षसों का संहार किया था। वहीं पर उन्होंने अपने नाना उग्रसेन को राज तिलक किया था, राज सिंहासन पर बैठाया था। तो इसीलिए उन्होंने निमानुज मत के आचार्यों ने कहा कि मथुरा को हम शाला कहते हैं। धर्म क्षेत्र गोकुल पुनीत, और पवित्र गोकुल हमारा धर्म क्षेत्र है। सुख विलास वृंदावन में, हमारी सुख विलास अथवा आनंद का जो स्थान है वह वृंदावन है। धाम द्वारिका नित, और हमारा जो धाम है वह द्वारिकापुरी है। इसी तरह गोमती नदी को हम अपना तीर्थ मानते हैं, रुक्मिणी को इष्ट मानते हैं, क्योंकि वो आराध्य कृष्ण जी को मान रहे हैं ना। कृष्ण जी को आराध्य मानेंगे तो रुक्मिणी जी इष्ट हो गई। फिर कह रहे हैं यजुर्वेद हर नाम की माला टारे छल सब कोय। हम यजुर्वेद को मानते हैं वेदों के रूप में। कल रामानुज मत के आचार्य ने कहा था हम सामवेद को मानते हैं। और कह रहे हैं हरि नाम की माला का हम जप करते हैं जो हर प्रकार के छल, छल अर्थात माया का, माया के पर्दे का हरण करने वाली है। हरि शब्द का अर्थ होता है हरण करने वाली। और आगे कहते हैं वृंदा देवी मुक्त स्वरूपी। देवी किसको मानते हैं? वृंदा को, जिसके विषय में पौराणिक मान्यता कही जाती है कि लक्ष्मी जी ने श्राप दे दिया था तो वृंदा तुलसी के रूप में उसने जन्म लिया था, तो उसको हम देवी मानते हैं। और सारूप्य मुक्ति को हम अपना, अपनी मुक्ति मानते हैं। सारूप्य अर्थात जिसकी हम आराधना करते हैं उसके जैसा रूप प्राप्त कर लेना सारूप्य मुक्ति है। और प्रणव मत मंत्र ओमकार, मंत्र के रूप में हम ओमकार अथवा जिसको प्रणव भी कहा जाता है। प्रणव का तात्पर्य क्या है? अक्षर जो ब्रह्म है उसका वाचक नाम प्रणव है। वाचक नाम का तात्पर्य क्या है कि जैसे परमात्मा का व्यक्तिगत नाम तो कोई होता नहीं है, जैसे हम सबके व्यक्तिगत नाम किसी के द्वारा रखे गए हैं, ऐसे ही परमात्मा का व्यक्तिगत नाम नहीं है, पर वाचक नाम मतलब जिसके द्वारा जाना जाए, जिसके द्वारा कुछ बताया जाए, क्योंकि अब कुछ तो बताना पड़ेगा, तो इसके लिए प्रणव अथवा ओमकार का प्रयोग किया जाता है। योग दर्शन में कहा है तस्य वाचकः प्रणवः, उसका वाचक नाम प्रणव है उस अक्षर ब्रह्म का, तो उसको हम मंत्र मानते हैं। और चली संप्रदाय सनकादिक से प्राचीन मत सार, निम्बार्क मत के आचार्य कह रहे हैं कि हमारी मान्यता तो सनकादिक से चली है। ब्रह्मा जी के जो चार मानसी पुत्र कहे जाते हैं, सनक, सनंदन, सनातन और सनत कुमार, इनसे हमारे संप्रदाय का विस्तार हुआ है, उनके द्वारा हमारा संप्रदाय चला है जो कि प्राचीन है। सभी मत मतांतर संप्रदाय अपने आप को प्राचीन कहलाने की होड़ में लगे हुए हैं। इसीलिए रामानुज मत के आचार्य रामानुजाचार्य है, फिर भी वो अपने आप को क्या कहते हैं कि हमारी, हमारा संप्रदाय लक्ष्मी जी से चला हुआ है। निमानुज संप्रदाय कह रहे हैं कि हमारा संप्रदाय सनत कुमार से चला हुआ है। जबकि वास्तविकता ये है कि यदि सनकादिक से चला हुआ माना जाए, ये तो सृष्टि के प्रारंभिक ऋषि हैं, और जितने भी ये मत हैं, रामानुज, निमानुज, विष्णु श्यामा, माधवाचार्य, इन सब का इतिहास लगभग लगभग 1400-1500 साल से पुराना नहीं है। महाभारत काल में तो कोई ये संप्रदाय नहीं थे, कोई भी एक भी संप्रदाय नहीं था, केवल एक सनातन मत था। ये संप्रदाय सब बाद में चले। और अब इन ऋषियों का नाम जोड़ देने से अथवा लक्ष्मी जी का नाम जोड़ देने से इन्हें लग रहा है कि हमारा संप्रदाय प्राचीन मानेंगे। लोग सोचेंगे कि सनकादिकों ने चलाया है तो इसका मतलब इतना पुराना होगा, और जितना पुराना होगा इसका मतलब यह है कि वो सच होगा। ये मान करके ये अपने आचार्य अथवा अपने प्रवर्तक को कोई सनकादिक को बता रहा है, कोई लक्ष्मी जी को बता रहा है, कोई त्रिपुरारी शिव जी को बता रहा है। अब कह रहे हैं गोपाल वंश है गायत्री, गोपाल मंत्र है जान। हमारे लिए हम गोपाल गायत्री को अथवा गोपाल वंश गायत्री को मंत्र के रूप में मानते हैं।
नारद है आचार्य ऋषि दुर्वासा मान। हम आचार्य के रूप में नारद जी को मानते हैं और ऋषि किसको मानते हैं? दुर्वासा को। वास्तव में देखा जाए तो ऋषि किसको बोलते हैं? जो वेद के मंत्र हैं, उन मंत्रों के रहस्यों का जिसने साक्षात्कार किया है उसको ऋषि कहा जाता है। हमने कल की चर्चा में भी सुना था। परंतु सांप्रदायिक विचारधारा में, क्योंकि वास्तविकता में और सांप्रदायिक विचारधारा में फर्क होता है। सांप्रदायिक विचारधारा में ऋषि उसको माना जाता है जिसने उस संप्रदाय के किसी मंत्र का निर्माण किया हो अथवा किसी मंत्र की रचना की हो, अथवा उस संप्रदाय का जो सिद्धांत है उन सिद्धांतों को यदि किसी ने प्रकाशित किया तो उसको भी ऋषि के रूप में बताया जाता है। अन्यथा ऋषि का वास्तविक अर्थ होता है जिसने वेद मंत्रों के रहस्य का समाधि की अवस्था में अनुभव प्राप्त किया हो। अब आगे कह रहे हैं, विष्णु को वाहन सही गरुड़ देवता सोए। जो विष्णु भगवान का वाहन माना जाता है गरुड़, उसको हम देवता कहते हैं, जो कि हमेशा संतों की, साधुओं की रक्षा किया करते हैं। कहते हैं रक्षा करे सदा संत की, ए पद्धत निमानुज हो, ये निमानुज की पद्धति है। अब श्री जी ने प्रश्न किया, कहते हैं प्रश्न कियो श्रीजू तबे तुम में नहीं विचार, कछु कही जगत के परे की कछु जगत मंझार। आपने तो थोड़ी सी बात जगत के परे की बताई, कौन सी बात? निमानुज मत ने सुख विलास का स्थान बताया था वृंदावन। अब इसमें भी निश्चित नहीं है कि ये कौन से वृंदावन की बात कर रहे हैं। ये जो उत्तर प्रदेश में वृंदावन है उसकी बात हो रही है, या फिर जो नित्य वृंदावन है योगमाया के ब्रह्मांड में उसकी बात हो रही है। इसका भी निश्चित पता किसी ने बताया नहीं, पर फिर भी श्री जी ने कहा कि आपने कुछ तो जगत के परे की बताई और कछु जगत मंझार, कुछ आपने इस संसार के अंदर की ही बताई। आपने क्या किया? सार और असार को एक किया। सार जिसको ग्रहण कर लेना चाहिए, ऐसे ग्राह्य और अग्राह्य दोनों को एक करके बताया। इसलिए आपकी आपस में ही मान्यता नहीं मिल रही है। आप कुछ अखंड की बात कर रहे हैं, कुछ इस, इस संसार की बात कर रहे हैं, और ऐसा इसीलिए हो रहा है क्योंकि आपको सच्चे सदगुरु नहीं मिले। तुम बिन सतगुरु क्या करो, छूटे नहीं भवखेद। खेद अर्थात दुख। इस संसार का दुख तब तक नहीं छूट सकता जब तक सच्चे सदगुरु ना मिले। और आपने ये जो सार और असार को एक करके बताया, इसका कारण भी यही है। अब इतना सुनने के बाद निमानुज मत के आचार्य भी पीछे हट गए। विष्णु श्याम मत के आचार्य अब सामने आते हैं और अपनी पद्धति बताने लगते हैं कि हम इष्ट किसको मानते हैं, उपासना जप किसको मानते हैं। सबसे पहले कहते हैं विष्णु कांची धर्मशाला। हमारे संप्रदाय में हमारे धर्म की शाला का नाम है विष्णु कांची। श्वेत गंगा चक्र तीर्थ होए, श्वेत गंगा चक्र को हम अपना तीर्थ मानते हैं। सुख विलास इंद्र दमन मध, जहां निर्मल सब होए। इंद्रियों का दमन करने पर जब हृदय में निर्मलता आती है, उस हृदय की निर्मलता को हम सुख विलास का स्थान मानते हैं। अर्थात हम ये मानते हैं कि जब हमारे इंद्रियों का दमन होता है तो हमें सुख की प्राप्ति होती है। मार्कंडेय क्षेत्र को हम अपना तीर्थ मानते हैं। पुरुषोत्तमपुर अर्थात वैकुंठ को अपना धाम मानते हैं। लक्ष्मी जी को इष्ट तथा जगन्नाथ की सेवा ही हमारी उपासना है। जगन्नाथ अर्थात विष्णु भगवान। और कहते हैं अथर्व वेद हमरो सही। हम कौन से वेद को मानते हैं? अथर्व वेद को। माला नाम की सार, और भगवान विष्णु के नाम की माला जपते हैं। अच्युत है गोत्र पुनः त्रिपुरारी शाखाधार। हमारा गोत्र अच्युत है। अच्युत मतलब जो कभी भी गिरता नहीं है, मतलब हमेशा श्रेष्ठ ही रहता है, ऐसा हमारा गोत्र है। और त्रिपुरारी हमारी शाखा है। वैसे तो त्रिपुरारी शिवजी को कहा जाता है, शिवजी वैष्णव मत की शाखा कैसे हो गए? आगे कह रहे हैं शुक्ल वर्ण तुम जानियो। हम किसको वर्ण मानते हैं? शुक्ल। शुक्ल मतलब सफेद। कल भी हमने सुना था कि ये जो जितने भी रंग हैं ये किसी प्रकार के गुण को दर्शाते हैं। सफेद रंग सात्विकता का प्रतीक है, सतोगुण का प्रतीक है। इसी तरह से जो लाल रंग है वह सतोगुण के कम और रजोगुण की अधिकता का प्रतीक है। पीला रंग रजोगुण और तमोगुण का मिश्रित भाव है तथा जो घनघोर काला रंग है वह तमोगुण का प्रतीक है। इसका मतलब कल भी हमने समझा था संक्षेप में कि हमारे अंदर भिन्न भिन्न प्रकार की भावनाएं होती है, उन भावनाओं को रंग के माध्यम से व्यक्त किया गया है। ये बाहरी रंग नहीं, हृदय की भावना को। जैसे हम किसी से डरते हैं तो कहते हैं हमारा चेहरा पीला पड़ गया है। जब गुस्से में होते हैं तो लाल पीला या गुस्से में लाल है ऐसा बोलते हैं। और कोई व्यक्ति थोड़ा कपटी प्रवृत्ति का होता है तो बोलते हैं इसके तो मन में काला है। काला ही क्यों बोलते हैं?
हरा नीला क्यों नहीं बोलते? वहां जो छल कपट इत्यादि है वो तमोगुण का प्रतीक है। तो यहाँ कोई भी व्यक्ति अपने आप को तमोगुणी या रजोगुणी कहलाना पसंद नहीं करता। यहाँ कह रहे हैं कि हमारा जो वर्ण है वह शुक्ल अथवा श्वेत वर्ण है। तुलसी मंत्र है जाप, हम तुलसी मंत्र का जाप करते हैं। जलबिंब ऋषि को देवता मानते हैं और वामदेव नाम के ऋषि को हम अपना आचार्य मानते हैं। कल हमने सब सुना आचार्य किसको बोलते हैं, ऋषि किसको बोलते हैं। ब्रह्म गायत्री जानियो, गायत्री मंत्र के रूप में हम ब्रह्म गायत्री की उपासना करते हैं। ब्रह्म गायत्री किसको बोलते हैं? जिसको लगभग सभी को याद है, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ये ब्रह्म गायत्री मंत्र है, अर्थात इसमें ब्रह्म के विषय में बताया गया है। भू भुवः स्वः अर्थात सच्चिदानंद ब्रह्म के विषय में बताया है। तो इसको हम मानते हैं मंत्र। महादेव से संप्रदाय, ये कह रहे हैं कि हमारे संप्रदाय की शुरुआत किससे हुई है? महादेव जी से। और सायुज्य मुक्ति को हम अपनी मुक्ति मानते हैं। सायुज्य मुक्ति किसको कहते हैं? जिसकी आराधना करते हैं उसी में समाहित हो जाना, उसी में समा जाना, उसको सायुज्य मुक्ति कहा जाता है। भला शिवजी विष्णु भगवान की उपासना पद्धति की शुरुआत क्यों करेंगे? कल की चर्चा में भी हमने सुना था कि शिवजी को तो पता है कि हम अर्थात ब्रह्मा, विष्णु, महेश इत्यादि जितने भी देवी देवता हैं वो सब तो उस परमात्मा की इच्छा से बनते हैं। तो सभी उस परमात्मा का ध्यान करते हैं, सब उस परमात्मा की भक्ति करते हैं। ये एक दूसरे के संप्रदाय की शुरुआत क्यों करेंगे? आज जिसने कभी धर्म ग्रंथ खोल करके नहीं देखा, पलट करके नहीं देखा, ये लोग क्या कहते हैं कि किसी को पूछा जाए कि विष्णु भगवान किसका ध्यान करते हैं तो बोलते हैं शिव जी का। फिर पूछा जाए शिव जी भी तो ध्यान में बैठे हुए पाए जाते हैं, वो किसका ध्यान करते हैं? वो बोलते हैं ये राम का ध्यान करते हैं। फिर पूछते हैं अच्छा रामायण में तो राम के विषय में भी बताया है कि वो ध्यान करते थे, वो किसका ध्यान करते हैं? बोलते हैं वो शिव जी का ध्यान करते हैं। सब आपस में एक दूसरे का ध्यान कर रहे हैं, क्यों? कोई कारण ही नहीं है। ये तो केवल एक लोगों की बनावटी विचारधारा है। वास्तव में आप पुराण संहिता, माहेश्वर तंत्र, देवी भागवत इत्यादि ग्रंथों को खोल करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये तीनों, और ये तीनों ही नहीं, जितने भी देवी देवता हैं, जितने भी महापुरुष हैं, वे सभी उस एक परमात्मा की भक्ति करते हैं, एक परमात्मा का ध्यान करते हैं। तो कोई एक दूसरे के नाम से संप्रदाय की शुरुआत भला क्यों करेंगे? तो ये शिवजी के द्वारा शुरुआत नहीं की गई है। अब श्री जी ने कहा तुम तो ए जग में कही ए कहे वचन श्रीराज। श्री जी कह रहे हैं कि आपने तो जो कुछ भी बताया वो सभी तो इस जगत के अंदर का ही है।
जगत से परे की कोई बात नहीं बताए। जब वेद पुराण इस जगत का नाश बताते हैं, तब बताए कि आपके संप्रदाय की जितनी भी पद्धति है उनका स्थान कहाँ पर रहेगा। अब ये आचार्य भी पीछे हट गए तो माधवाचार्य मत के आचार्य सामने आते हैं। माधवाचार्य मत के जो आचार्य हैं, मूल जिन्होंने स्थापना की वो तो आचार्य माधव ही हैं। आज से लगभग लगभग 800 वर्ष पहले दक्षिण भारत में इनका जन्म हुआ था, उड़ीपी नाम के नगर में, और उनके द्वारा इस संप्रदाय की शुरुआत हुई है, माधवाचार्य जी के द्वारा। इन्होंने अपने संप्रदाय के विषय में बताया, माधवाचार्य जी ने नहीं, उस उस संप्रदाय के जो आचार्य विक्रम संवत 1735 में थे उन्होंने, कि सबसे पहले कह रहे हैं पुरी अवंतिका शाला सही। हमारी शाला कौन सी है? अवंतिकापुरी। अवंतिकापुरी मतलब जिसको आज हम उज्जैन कहते हैं ना, मध्य प्रदेश में जो पड़ता है, वो हमारी शाला है। और नैमिषारण्य क्षेत्र है। क्षेत्र किसे कहते हैं? कल ही हमने सुना, हमारे भारतवर्ष को विभिन्न ऋषियों के नाम से अलग अलग धार्मिक क्षेत्र में बांटा हुआ है, तो उनमें से एक क्षेत्र का नाम है नैमिषारण्य। ये वो जगह है जहां आपने नाम सुना होगा दधीचि ऋषि का। नाम सुना है? दधीचि ऋषि, जिनकी हड्डी से कहा जाता है कि इंद्र ने वज्र बनाया था। तो उन्होंने जिस स्थान पर तप किया था उस स्थान को नैमिषारण्य क्षेत्र कहा जाता है। तो माधवाचार्य के आचार्य कह रहे हैं कि हम उसको अपना क्षेत्र मानते हैं। सुख विलास अंग पात मध्य, तप के द्वारा, तपस्या के द्वारा अंगों को तपाना, उसी में हम सुख मानते हैं। और कह रहे हैं बद्रीनाथ हमारा धाम है। धाम के रूप में हम बद्रीनाथ को मानते हैं। अलकनंदा को हम तीर्थ मानते हैं और ब्रह्मा जी की हम उपासना करते हैं। सावित्री अर्थात सरस्वती को इष्ट मानते हैं। और हर नाम की माला उर में, विष्णु भगवान की नाम की माला को उर अर्थात हृदय में धारण करते हैं। विष्णु गायत्री का गायन करते हैं। और विष्णु भगवान ने एक बार हंस का रूप धारण किया था चारों सनकादिक को मन और जीव के विषय में ज्ञान देने के लिए। उस विष्णु भगवान को हम आचार्य मानते हैं।
और उसी के नाम का हम मंत्र भी मानते हैं। हंस रूप विष्णु भगवान का मंत्र मानते हैं और उसी हंस रूप को ऋषि भी मानते हैं। आचार्य के रूप में हम ब्रह्मा जी को अपना आचार्य मानते हैं और ये मानते हैं कि ब्रह्मा जी से ये संप्रदाय चली है। अब बताइए कि जब ब्रह्मा जी से संप्रदाय चली है तो इसका नाम माधवाचार्य संप्रदाय कैसे हो गया? माधवाचार्य से संप्रदाय चला है, इसीलिए उसका नाम माधवाचार्य है। रामानुज नाम के आचार्य से जो मत चला है उसीलिए उसका, उस संप्रदाय का नाम रामानुज है। पर कोई कह रहा है कि हमारा संप्रदाय लक्ष्मी जी से चला है, कोई कह रहा है सनकादिक से चला है, कोई कह रहा है शिव जी से चला है, कोई कह रहा है ब्रह्मा जी से चला है। फिर रामानुज, निमानुज, विष्णु श्याम, माधवाचार्य, इन चारों आचार्यों का नाम क्यों लिया गया है? और कहते हैं कि नहीं, ये तो हमारे आचार्य हैं, पर यहाँ तो हर संप्रदाय के आचार्य भी अलग अलग हैं। कोई ब्रह्मा जी को आचार्य मान रहा है, कोई सनकादिक को आचार्य मान रहा है, कोई विष्णु भगवान को आचार्य मान रहा है। ऋषि भी भिन्न भिन्न है। तो वास्तव में ऐसा कुछ भी नहीं है। पौराणिकों ने अपने सिद्धांत की पुष्टि के लिए और अपने ज्ञान को प्राचीन सिद्ध करने के लिए जितने भी प्राचीनतम ऋषि मनीषी थे उन सबको अपने संप्रदाय का किसी ने प्रवर्तक बना दिया, किसी ने आचार्य बनाया और किसी ने ऋषि बनाया। अब कहते हैं सालोक है मुक्त हमारी। सालोक के मुक्ति अर्थात विष्णु भगवान का जो लोक है वैकुंठ, उसको प्राप्त करना हमारी मुक्ति है। तब श्री जी ने कहा, तब कहे प्रश्न श्री राज ने, ए तो कही जग माही, कहे वेद जग भरम है, तब मुक्त कही सो काई। आपने जो कुछ भी बताया वो सब इस जग के अंदर का ही बताया, इस संसार के अंदर का ही बताया। और वेद कहते हैं कि ये तो जग तो भ्रमात्मक स्वरूप है, महाप्रलय में नाश होने वाला है। तो आप बताइए कि ऐसे समय में आपकी मुक्ति का स्थान ही नहीं रहेगा तो मुक्ति कहाँ पर रहेगी? अब इतना कहने पर माधवाचार्य मत के लोग भी चुप हो गए। उसके बाद अब दस नाम सन्यासी मत के लोग आते हैं। दस नाम सन्यासी का तात्पर्य क्या है? सबसे पहले तो समझते हैं सन्यास किसे कहते हैं। सम उपसर्ग और न्यास, ये दो शब्द मिलकर के सन्यास बना है। सम अर्थात अच्छी तरह से छोड़ देना, त्याग देना सन्यास कहलाता है। इसका तात्पर्य क्या हुआ कि सन्यास वही व्यक्ति धारण कर सकता है जिसने माया को इतने अच्छी तरह से समझ लिया हो कि दोबारा उसको पाने की इच्छा न हो, चाहना न हो। क्योंकि किसी चीज को आपने समझ के छोड़ा है तभी आप सच में छोड़ सकते हैं, अन्यथा क्या होगा? मान लीजिए कि आपने किसी के दबाव में साधु का चोला धारण किया, संन्यासी बने, लेकिन आपने समझा ही नहीं कि माया की वास्तविकता क्या है, तो आपके मन में कहीं ना कहीं ये इच्छा होगी कि चलो ए, एक बार कम से कम चखने का मौका मिलता। जैसे एक बोलचाल में हास्यास्पद कहावत कही जाती है ना कि जो शादी के लड्डू होते हैं वो खाने वाला भी पछताता है और जिसने नहीं खाया है वो भी पछताता है। इसका मतलब क्या है? जिसने खाया है वो इसलिए पछता रहा है कि बेकार में खा लिया, नहीं खाया होता तो अच्छा होता। क्योंकि यदि धर्म की शिक्षा नहीं है पति पत्नी दोनों के पास, तो क्या होगा? गृहस्थ खराब हो जाएगा, बिगड़ जाएगा। हाँ, दोनों यदि धर्ममयी है, धर्मयुक्त हैं, तो गृहस्थ तो एक ऐसा साधन है जिस पर चल कर के कोई भी व्यक्ति मोक्ष को प्राप्त कर सकता है। गृहस्थ आश्रम बुरा नहीं है। उपनिषद आप पढ़ेंगे तो वहां पर क्या बताया है कि ब्रह्मचर्य, वानप्रस्थ और संन्यास तीनों का आधार गृहस्थ आश्रम है, पर समझते नहीं है इस वजह से। अब जो मैं बात कर रहा था कि जो लड्डू है वो खाने वाला भी पछता है, बिना खाए भी पछता है, इसका मतलब ये है कि जो खा रहा है अर्थात जो गृहस्थ में प्रवेश कर चुका है वो वहां के झंझटों से, क्योंकि कहीं ना कहीं किचकिच तो होती रहती है ना, जहां दो बर्तन आप एक साथ रखेंगे वो तो बजना ही है, थोड़ी हवा चलेगी इधर उधर होगा, बजना तय है। तो सोचते हैं कि अब छूट भी नहीं सकते तो पछताते हैं। अब जो नहीं खाया है वो कैसे पछताता है? कई बार वो देखेगा गृहस्थियों को, मान लीजिए कि स्त्री पुरुष है, पति पत्नी है, उनको हंसते हुए बात करते हुए देखेगा, एक दूसरे का सहयोग करते हुए देखेगा, एक दूसरे की समस्या में हाथ बटाते हुए देखेगा, तो सन, जो साधु बना होगा अथवा जो अभी साधु तो नहीं बना है पर गृहस्थी में भी नहीं गया है, वो व्यक्ति सोचेगा कि देखो कितने खुश हैं, शायद मैंने शादी नहीं की है इस वजह से मैं दुखी हूं, तो वो भी पछता रहा होता है। इसीलिए खाने वाला भी पछताता है, न खाने वाला भी पछताता है। लेकिन जिसने अपने स्वविवेक से अथवा अनुभव से, दो चीजों से। हाँ, एक तो होता है अपने अनुभव से और एक होता है विवेक से। कैसे? बहुत सारे साधु संन्यासी गृहस्थ आश्रम के बाद भी तो संन्यासी बने हैं, पर गृहस्थ आश्रम में वो रहे, अपने गृहस्थ धर्म का पालन किया एक निश्चित समय तक और उसके बाद संन्यासी बने। तो क्योंकि उन्होंने तो देख ही लिया है कि उसमें क्या होता है, इसलिए लालच आने की संभावना नहीं है, वो आगे बढ़े और अपने आत्मकल्याण का, समाज के कल्याण का काम किया। तो एक तो हो गया अनुभव से, और दूसरा है विवेक से। जिसने मान लीजिए कोई कोई ऐसे होते हैं, हर किसी को नहीं होता, पर किसी किसी को विवाह से पहले भी ब्रह्मचारी आश्रम में रहते हुए भी दूसरे के अनुभव के द्वारा, दूसरों के अनुभव का मतलब चाणक्य कहते हैं कि जो सामान्य व्यक्ति होता है वो अपने अनुभव से सीखता है, अपनी गलतियों से सीखता है। एक बार गलती किया और सीखा। जो बुद्धिमान व्यक्ति होता है वो दूसरे की गलती से सीखता है, और जो मूर्ख होता है ना अपनी गलती से सीखता है ना दूसरे की गलती से सीखता है। तो चाणक्य कहते हैं कि मनुष्य को हमेशा दूसरों की गलती से शिक्षा लेनी चाहिए, क्योंकि बार-बार स्वयं गलती करके सीखने के लिए आपकी उम्र इतनी लंबी नहीं है। तो कुछ ऐसे विवेकी पुरुष भी होते हैं या विवेकी व्यक्ति होते हैं जिन्होंने दूसरे के अनुभव को देखा कि अरे ये तो जाने योग्य नहीं है, अथवा यहाँ जाने की आवश्यकता नहीं। मैं दो बात कर रहा हूँ। एक तो होता है ये जाने योग्य नहीं है, क्यों जाने योग्य नहीं है? क्योंकि गृहस्थ आश्रम में जा रहे हैं तो वहां जाने का एक मुख्य कारण सबसे बड़ा वो तो है तृष्णा। किसी न किसी प्रकार की तृष्णा है, तृष्णा के वशीभूत होकर के जा रहे हैं। अब दूसरा, एक तो मैंने कहा कि जाने योग्य नहीं है, इसका मतलब ये कि तृष्णा कभी भी पूरी नहीं होगी। और दूसरा, जाने की आवश्यकता नहीं है, इसका मतलब है कि वैसे भी तृष्णा तो है ही, और तुम में यदि तृष्णा नहीं है और तुम में परमात्मा को पाने की इतनी तीव्र इच्छा है तो उधर फिर क्यों जाओगे, वहां जाने की आवश्यकता ही नहीं है। तो जिसने इस बात को समझ लिया, तो इन दोनों बातों को समझ करके, जरूरत और इच्छा, तृष्णा, दोनों को समझ लिया और दोनों को जीतने में जो सक्षम है, और फिर उसने निर्णय लिया कि मैं सन्यासी बन रहा हूं।
मैं संसार को त्याग रहा हूँ। फिर वो अपनी ही माता को चरणों में प्रणाम करके अपनी माता से भिक्षा लेता है। यदि विवाहित है तो अपनी पत्नी को भी माँ कह करके चरणों में प्रणाम करता है, उनसे भी भिक्षा लेता है। क्यों? क्योंकि पहले वाले सारे संबंध छूट जाते हैं, तब वो सन्यासी बनता है। अब न पहले का संबंध रहा, न पहले का नाम रहा, पहले का परिचय भी नहीं रहता। अब संन्यास ग्रहण करने के बाद आपने देखा होगा लोगों के नाम बदल जाते हैं। जैसे एक नरेंद्र नाम के विद्यार्थी थे, संन्यास ग्रहण करके विवेकानंद जी कहलाए। मूल शंकर जी नाम था जिनका, संन्यास धारण करके वो दयानंद जी कहलाए। तो संन्यास जब लेता है व्यक्ति तो नाम भी बदल देता है। इसका तात्पर्य पुराना जीवन उसने छोड़ दिया है। संन्यास का मतलब ही होता है अच्छी तरह से समझ करके छोड़ देना। और हमारी परंपरा में छोड़ने का सबसे बड़ा महत्व है। छोड़ना अर्थात त्याग का महत्व हमारे समाज में सबसे अधिक है। भले ही किसी को लगे या किसी को ना लगे, पर आप देखेंगे समाज में सबसे अधिक सम्मान त्यागियों का होता है। मैं त्यागी सरनेम की बात नहीं कर रहा हूं, जो त्याग कर रहा है ऐसे साधुओं का, सन्यासियों का। इसीलिए जब एक चक्रवर्ती सम्राट भी होता है ना, जिसने पूरे दुनिया को जीत लिया है, वो चक्रवर्ती सम्राट भी सन्यासी के आने पर अपने सिंहासन से खड़ा हो जाता है। क्यों? उसके सम्मान के लिए। त्याग का सम्मान है। हाँ, ये अलग बात है कि हमारे समाज में त्याग करने वाले व्यक्ति का सम्मान तो होता है, पर हमारे घर में कोई ऐसा व्यक्ति त्याग करने के लिए तत्पर होता है तो हम उसको रोकने की कोशिश कोशिश करते हैं, ये बात अलग है। और जो सन्यासी होता था उसके लिए कोई नियम लागू नहीं होते थे, किसी भी प्रकार का दंड का विधान नहीं था हमारे समाज में। शूद्र के लिए भी दंड विधान है, शूद्र मतलब अज्ञानियों के लिए, वैश्य के लिए, क्षत्रिय के लिए दंड विधान है, यहाँ तक कि ब्राह्मण के लिए भी दंड विधान है, पर सन्यासी के लिए कोई दंड विधान नहीं है। ऐसा क्यों? क्योंकि कोई सोच ही नहीं सकता था कि सन्यासी व्यक्ति किसी तरह की गलती कर सकता है। सन्यासी से गलती होगी, उसको दंड देने की आवश्यकता पड़ेगी, ऐसा कोई सोच ही नहीं सकता था। और आज, आज इसका उल्टा है।
आज बड़े-बड़े साधु किसी न किसी संगीन अपराध में जेल में हैं। और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि उन्होंने संसार को समझे बिना साधु का चोला ओढ़ लिया। और उनमें से वैसे तो बहुत सारे साधु ऐसे हैं जो सन्यासी नहीं हैं, गृहस्थी साधु बने। हाँ, जन बल से, जन समर्थन से, मार्केटिंग से उनके पास भीड़ इकट्ठी हो गई, पर सन्यासी थोड़ी रहे हैं सब। फिर भी बहुत सारे सन्यासी भी ऐसे हुए हैं जो बहुत सारे आप, आपराधिक मामलों से जुड़े हुए हैं। और मान लीजिए कि एक साधु भी गलती करता है तो लोग सभी साधुओं को उसी नज़र से देखते हैं, क्योंकि विश्वास भी तो उसी तरह से किया गया होता है ना। तो संन्यास मत की ये विशेषता है। जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि त्याग का सबसे बड़ा महत्व है। तो जो भी व्यक्ति बहुत अच्छी तरह से दुनिया को देख करके, पढ़ करके, दूसरों के अनुभव से सुन करके, समझ करके, सीख करके दुनिया का त्याग कर देता है, उसको सन्यासी कहा जाता है। विभिन्न युग में संन्यास मत के अलग-अलग आचार्य हुए। अब यहाँ हरिद्वार के मेले में दस नाम के सन्यासी हैं। दस नामी सन्यासी कौन-कौन कहे जाते हैं? तीर्थ, आश्रम, वन, आरण्य, गिरी, पर्वत, सागर, पुरी, भारती और सरस्वती। तो ये दस नाम के सन्यासी हैं जिनकी सात प्रकार की मान्यताएं हैं और चार मठ हैं। कलयुग में तीन सन्यासी ऐसे प्रमुख माने गए, गौड़, गोविंद और शंकर, जिनमें से शंकराचार्य जी के द्वारा आगे चलकर दस नामी मत की स्थापना हुई। उन्होंने वैदिक ज्ञान के प्रचार के लिए, लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए ऐसे त्यागी सन्यासियों का समूह तैयार करने का विचार किया। बहुत ही अल्प आयु में उनकी मृत्यु हुई, पर मृत्यु होने से पहले उन्होंने ऐसी व्यवस्था बनाई कि मेरे विचार से शायद तीस बत्तीस वर्ष की उम्र में उनका देहावसान हुआ था, पर इतनी अल्प आयु में उस समय जो व्यवस्था बनाई थी, आज भी उस व्यवस्था में लोग चलते हैं, साधु सन्यासी चलते हैं। उन्होंने सोचा, जिस समय शंकराचार्य जी का उद्भव हुआ, जिस समय उन्होंने वेदांत के अद्वैतवाद का प्रचार प्रसार किया, उस समय भारतवर्ष में नास्तिकता का बहुत बोलबाला था। बौद्ध मत और जैन मत बहुत अधिक प्रचार प्रसार में थे। तो उन्होंने सोचा कि इसके पीछे का कारण क्या है, क्योंकि मूल से ही यदि कारण कोई पकड़ा जाए तो समाधान सही तरीके से हो सकता है। उन्होंने सोचा कि ज्ञान का प्रचार न होना ही इसमें नास्तिकता के फैलने में सबसे बड़ा कारण है, और ज्ञान का प्रचार न होने का कारण है हमारे यहाँ के लोग उस समय महाभारत काल के बाद धीरे धीरे अकर्मण्य होते जा रहे थे और स्वार्थी होते जा रहे थे, इसलिए सन्यासियों की संख्या कम थी। शंकराचार्य जी ने अद्वैत मत की स्थापना के क्रम में चार अलग-अलग स्थानों में चार मठों की स्थापना की। उन मठों में अपने एक-एक शिष्य को रखा और नियम बनाया प्रचार प्रसार के हेतु कि पूर्व दिशा के मठ में कोई पश्चिम का व्यक्ति विराजमान होगा, पश्चिम के मठ में कोई पूर्व का होगा, उत्तर में दक्षिण का, दक्षिण में उत्तर का। इससे क्या होता कि लोग थोड़े कर्मठ बनते। आज तो हमारे यहाँ एक होता है ना कि पशु के जैसी प्रवृत्ति है। पशु का पूरा का पूरा ध्यान किसमें होता है? चरने में, आहार की व्यवस्था करने में। उसके अलावा और कुछ सोचता है वो? आहार की व्यवस्था करता है, रहने के लिए कहीं ना कहीं जगह मिल ही जाती है और वंश वृद्धि करता रहता है। इसके अलावा और कुछ नहीं वो सोच सकता, इसीलिए वो पशु है। मनुष्य की अवस्था भी आज कुछ ऐसी ही है। अपने आहार की व्यवस्था के अतिरिक्त, अपने रहने की व्यवस्था के अतिरिक्त और कुछ तो वो सोचता ही नहीं है। अपनी आत्मा के विषय में सोचने का उसके पास बिल्कुल भी समय नहीं है। समय नहीं है का मतलब ऐसा नहीं कि सच में समय नहीं, उसने सोचने का प्रयास ही नहीं किया। पशुवत यंत्रवत वो जिए जा रहा है। सोचता है कि अब पैदा हो गए हैं तो चलो जी लेते हैं, तो ये पैदा होना भूल है फिर उसका। जो जन्म लेकर, वो भी मानव जन्म लेकर अपनी आत्मा के विषय में नहीं सोच सकता है, उसमें और पशु में क्या ही फर्क हो गया। आज हम क्या करते हैं? बिल्कुल पशु की तरह। पशु क्या करते हैं? जैसे मान लीजिए भेड़ें हैं, आप खोल दीजिए, सुबह निकल जाएंगी चरने, दिन भर चरेंगी और शाम को आकर के अपने बाड़े में घुस जाएंगी, अगले दिन फिर से चरेंगी। इंसान क्या करता है? सुबह उठता है चरने के लिए, चारागाह अलग-अलग है, भेड़ें जंगल में जाती हैं, खेतों में जाती है, हमारा चारागाह कोई जॉब में जा रहा है, कोई बिजनेस में जा रहा है, कोई कहीं जा रहा है, अलग अलग जगहों पे जा रहे हैं, केवल चारागाह तक सोचने की क्षमता है। तो उन भेड़ बकरियों में, उन जानवरों में और इंसान में कोई फर्क नहीं है। शंकराचार्य जी ने ये सोच करके कि ये जो भेड़ें हैं ये अपने अपने बाड़े में से निकले, कम से कम अपने अंदर झांकने का प्रयास करें, और अंदर झांकने के लिए उस बाड़े से एक बार बाहर निकलना जरूरी है। इसीलिए उन्होंने एक दूसरे जगह पर जाने का विधान बना दिया कि ये जो चक्कर है ना चारे और बाड़े का, उस चक्कर से कम से कम निकलें। तो उन्होंने चार मठों की स्थापना कर डाली और उन चार मठ में चार शिष्यों को रखा। उन चार शिष्यों से आगे जाकर अगली पीढ़ी में अब पहले शंकराचार्य जी, उनके चार शिष्य और उनके भी जो शिष्य हुए उनको कहते हैं दस नाम सन्यासी। चार लोगों के, चार आचार्यों के दस शिष्य हुए। उनसे आगे जाकर ये दस नाम मत चले जिनको तीर्थ, आश्रम, वन, आरण्य, गिरी, पर्वत, सागर, पूरी भारती और सरस्वती कहा जाता है। तो इस तरह से जो चार आचार्य हुए शंकराचार्य जी के चार शिष्य, एक है स्वरूपाचार्य, एक का नाम है पद्माचार्य, एक का नाम है नरको नरतोटकाचार्य और एक है श्रृंगी ऋषि। इनसे आगे अगली पीढ़ी में ये दस शिष्य हुए थे और इनकी सात प्रकार की मान्यताएं हैं और उनकी चार अवस्थाएं हैं, चार प्रकार के ब्रह्मचारी हैं। इन सब का वर्णन आगे करने जा रहे हैं। सबसे पहले कहते हैं प्रथम मठ मन्या पश्चिम की मठ शारदा तहां आए। हमारी जो सबसे पहली मान्यता है, सात विभाग बताए ना, तो उसमें से जो पहला है वो कहते हैं कि हमारी जो मान्यता है पश्चिम दिशा की है, जिसमें शारदा मठ है। चार मठों की मैंने बात की थी जो शंकराचार्य जी ने स्थापित की थी, तो शारदा मठ है। और इसी प्रकार हम द्वारिका को, क्योंकि पश्चिम दिशा में ही है, उस द्वारिकापुरी को हम अपना क्षेत्र मानते हैं और सुदेचर देवता हैं। भद्रकाली को देवी मानते हैं, गंगा और गोमती नदी को हम तीर्थ मानते हैं। अनुभूति स्वरूपाचार्य जी हैं हमारे आचार्य का नाम, और जो कि हर प्रकार की मनोकामनाओं को पूरा करने वाले। हमारी देवी और हमारे जो आचार्य हैं वो हमारी सारी मनोकामना पूरी करते हैं। कहते हैं कीटवार है संप्रदाय, हमारे संप्रदाय का नाम है कीटवार। कीट किसको बोलते हैं? कीड़ा होता है ना। तो कीटवार संप्रदाय का तात्पर्य है कि छोटे से कीड़े से लेकर के सभी प्राणियों में दया की भावना बनाए रखने की जो प्रवृत्ति होती है, और अब दया और अहिंसा दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, तो दया की भावना बनाए रखने के लिए सभी प्रकार की हिंसक भावना का जो त्याग करे, ऐसे संप्रदाय को कीटवार संप्रदाय कहा जाता है। तो ये संप्रदाय का नाम है कीटवार, और उनमें दस नाम में से दो नाम के सन्यासी हैं, एक है तीर्थ और दूसरा है आश्रम। ये जो दस नाम है ना अलग अलग, वैसे तो सन्यासी सन्यासी ही होता है, नाम अलग अलग नाम से क्या होता है ऐसा सोचते होंगे। सभी नामों के अपने अपने रहस्य हैं, सभी नाम का अपना अपना विशेष अर्थ है। तो उन दस नाम में से तीर्थ का अर्थ क्या है? जिसने तत्वमसि के लक्षण को आत्मसात किया है। तत्वमसि का मतलब कि सब में वही ब्रह्म है, इस भावना को, तुम में भी वही ब्रह्म है, इस भावना को जिसने आत्मसात किया है। और ईड़ा पिंगला सुषुम्ना का जो संगम है ना, जिसको हम त्रिवेणी कहते हैं, वहां जो ध्यान के द्वारा स्नान करता हो, अर्थात जो त्रिवेणी के संगम में स्नान करता हो, उसको तीर्थ कहा जाता है। और दूसरा क्या है? आश्रम। आश्रम वाल जो सन्यासी हैं वो किसको बोलते हैं? जिसने आशा के बंधन का त्याग किया है। आशा का बंधन बहुत मजबूत बंधन होता है, आशा का बंधन बहुत ही मजबूत होता है। जैसे कोई व्यक्ति गृहस्थ में है, जैसे शादी हुई, शादी के बाद हो सकता है छह महीने तक या साल भर तक सब अच्छा चलता रहे, उसके बाद कभी न कभी जो वास्तविकता है वो सामने आती है, झगड़ा होने लगता है, आपस में बहुत सारी समस्याएं होने लगती है। अब ऐसे में एक बार के लिए व्यक्ति को लगता है कि सब कुछ छोड़ छाड़ करके चले जाते हैं, और ऐसा एक को नहीं, हर एक को लगता है।
जीवन में हर एक व्यक्ति को कभी न कभी गृहस्थ में रहते हुए भी सब कुछ छोड़ करके निकल जाने का भाव आता है। पर आशा एक ऐसा बंधन है, आशा की डोरी एक ऐसी डोरी है कि उम्मीद लगी रहती है ना कि ठीक भी हो सकते हैं, चलो आज ठीक नहीं तो कल ठीक होंगे। पत्नी सोचेगी, मान लीजिए कि जो पति पीड़ित पत्नी होंगी वो सोचेगी कि चलो आज नहीं तो कल सुधरेंगे, कल नहीं तो परसों सुधरेंगे, देखते हैं। पति भी यही सोचेगा कि चलो आज ठीक नहीं है कल ठीक हो जाएगा। मान लीजिए कि कोई आर्थिक तंगी है तो भी क्या सोचेगा कि चलो एक दिन दो दिन समस्या है पर कभी ना कभी तो ठीक हो जाएगी। तो ये आशा का एक बहुत मजबूत बंधन होता है जो व्यक्ति को जल्दी से कुछ छोड़ने नहीं देता है। और जिसने इस आशा के बंधन को तोड़ दिया है और आश्रम में स्थित होकर के किसी एक स्थान में रह करके अपने आत्मा का कल्याण और समाज का कल्याण करे, ऐसा सन्यासी आश्रम कहलाता है। तीर्थ हो गए, आश्रम हो गए। ये पहली मान्यता है। सात मान्यता की बात हो रही ना, ये पहली मान्यता है। जो दूसरी मान्यता है उसको कह रहे हैं पूर्व दिशा की मान्यता है, जिसमें दो नाम, दस नाम में से दो पहले हो गए, अब अगले और दो नाम हैं वन और आरण्य। वैसे दोनों का अर्थ जंगल ही होता है, पर यहां लक्षण अलग-अलग बता रहे हैं। वन और आरण्य दो नाम है, आगे हम उसका अर्थ भी समझेंगे, पर पहले चौपाई को देख लेते हैं। भोग गोवर्धन है मठ, हमारे मठ का नाम गोवर्धन मठ है और संप्रदाय का नाम है भोगवार संप्रदाय। भोगवार संप्रदाय किसको बोलते हैं? वार मतलब मना करना होता है संस्कृत में। तो जिसने सभी प्रकार के भोगों को त्याग दिया हो, लौकिक भोगों को जिसने छोड़ दिया हो, ऐसे संप्रदाय को भोगवार कहा जाता है। जिसने लौकिक इच्छाओं का परित्याग किया हो तो वो भोगवार हो गया। अब प्रश्न था, वन और आरण्य किसको बोलते हैं? जो व्यक्ति इच्छाओं के बंधन से मुक्त होकर जंगल में किसी झरने के पास स्थान बना करके निवास करता है और परमात्मा के ध्यान में तल्लीन रहता है, ऐसे ध्यानी को, ऐसे व्यक्ति को, ऐसे सन्यासी को वन कहा जाता है। और अरण्य किसको बोलते हैं? जो इस संसार को छोड़कर ध्यान के द्वारा उस परमात्मा के आनंद में मग्न रहे, उसको अरण्य कहा जाता है।
आगे कह रहे हैं रोहिण्या महोदधि तीर्थ। रोहिणी को हम नदी मानते हैं, महोदधि अर्थात जो महासागर है उसको हम तीर्थ मानते हैं, रोहिणी और महादधि को। ये पूरब मन्या सोए, अब ये पूर्व दिशा की मान्यता है। अब इनके आ-, इन आचार्यों के मुख से श्री जी ने भी पद्धति सुनी। फिर तीसरी जो मान्यता है वो आगे आए। तीसरी मान्यता जो है, उन्होंने कहा कि हमारा जो मठ है वह जोशी मठ है। चार में से दो हो गए, दो मठ हो गए, दो संप्रदाय हो गए, चार सन्यासी हो गए। अब तीसरे मत में कह रहे हैं कि हमारा जो संप्रदाय है वह आनंदवार है, मठ का नाम जोशी मठ है और बद्रीनाथ को हम आश्रम मानते हैं जहां पर बहुत सारे सिद्ध साधु संत रहते हैं। आनंदवार संप्रदाय किसको बोलते हैं? सन्यासियों का वह संप्रदाय या वह समूह जिसने जीवों के आनंद का त्याग किया है। जीवों का आनंद किसको बोलते हैं? देखिए तीन चीज है। एक, इस संसार में सबसे अधिक पाया जाने वाला है वह है दुख। दूसरा, लौकिक सुख है जो क्षणिक है और कैसा है, सैंडविच की तरह। सैंडविच में क्या होता है, ऊपर भी ब्रेड होता है, नीचे भी ब्रेड होता है और बीच में थोड़ा सा, थोड़ी सी सब्जियां होती है ना। इसी तरह से इस संसार में जो सुख है वो भी ऐसा ही है। कोई भी सुख आप ले लीजिए, कोई भी सुख इस संसार में, उस सुख को पाने से पहले भी दुख होता है और थोड़ा ज्यादा मिल जाए तो भी दुख होता है। कैसे? मान लीजिए सभी लोग भोजन करके ही आए होंगे, खाना खाने से पाँच मिनट पहले तक हम भूख में होते हैं ना, या पहली या दूसरी रोटी खाने तक हम भूख में होते हैं। भूख को आप सुख बोलेंगे कि दुख बोलेंगे? भूख को तो दुख ही बोलते हैं ना। तो पहले भी दुख हो गया। अब आपकी भूख है चार रोटी की और जो परोसने वाला है उसने आपको पांचवी रोटी फिर से डाल दी, तो वो पांचवी रोटी क्या है? दुख है। अच्छा, पेट भर के खाना खा लिया, उसको हजम करने के लिए अब पैदल चलो, है ना, वो भी दुख है। दुख हुआ कि नहीं हुआ? तो भोजन भी दुख है। अच्छा अच्छा घर बनाते हैं, ठीक है, यदि घर नहीं बना है तो घर का जो अभाव है वह क्या है? दुख है। लेकिन आपको एक बहुत अच्छा घर बनाकर दिया जाए और कह दिया जाए कि आपको छः महीने तक इस घर से बाहर नहीं निकलना है, आप पागल हो जाओगे उसी घर में रहते हुए। भले ही सारी सुविधाएं वहीं पर हो, फिर भी आप पागल हो जाओगे। क्यों? क्योंकि एक ही जगह पर आप नहीं रह सकते। तो एक समय के बाद में अपना घर भी दुखमय लगने लगता है। इसलिए तो इंसान क्या करता है, जो बार बार घूमने के लिए बाहर जाते हैं ना, छुट्टियां मनाने के बहाने, कोई शिमला जा रहा है, कोई मनाली मसूरी, कोई कश्मीर जा रहा है, कोई कहीं गोवा जा रहा है, कोई थाईलैंड जा रहा है। क्यों जा रहे हैं? क्योंकि वो जो घर है जिसको कभी हम सुख वाला समझते हैं, कभी हम सोचते हैं कि यही घर तो कहते हैं पड़े पड़े बोर हो गए, ठीक है। तो घर है, मकान है, वो भी दुखमयी है। इसी तरह से मान लीजिए कि किसी को संगीत में रुचि है, सुनने को नहीं मिलता है तो भी दुखी होते हैं, लेकिन मान लीजिए कि एक ही गाना आपको चार बार लगातार सुनाया जाए तो क्या होगा? पांचवी बार सुनेंगे तो आप में से सब, हर कोई व्यक्ति ऐसा होगा जिसको कोई विशेष रंग पसंद होगा, है ना। किसी को सफ़ेद पसंद होता है, किसी को लाल पसंद होता है, किसी को काला पसंद होता है, किसी को नीला, सबके पसंदीदा रंग अलग अलग होते हैं। लेकिन आपको किसी ऐसी जगह पर रख दिया जाए जहां भले ही आपका पसंदीदा, मान लीजिए किसी को गुलाबी रंग बहुत पसंद है, पिंक, और उसको पिंक कलर के घर में उसी गुलाबी रंग के बिस्तर पर, उस घर के टाइल भी गुलाबी रंग के हो, उसको जो खाने पीने के लिए जो चीज़ें दी जाती है वह भी गुलाबी रंग के हो, गुलाबी के अतिरिक्त कोई और रंग दिखाए ही ना, छह महीने के अंदर अंदर वो व्यक्ति पागल हो जाता है। विदेशों में एक प्रयोग किया गया, इसी संदर्भ में एक प्रयोग किया गया था कि कुछ अपराधी थे जिनको मृत्युदंड की मृत्युदंड दिया गया था। तो जिनको मृत्युदंड दिया जाता है ना, उन पर टेस्ट भी किए जाते हैं, जो लैब टेस्ट होते हैं ना, चाहे साइकोलॉजिकल टेस्ट होता है या फिजिकल टेस्ट होता है, वो किया जाता है। तो कुछ मनोवैज्ञानिकों ने इसी रंग के विषय में पता करने के लिए एक टेस्ट किया था, जिसमें कुछ अपराधियों को, दो अपराधी थे जो जिनको एक ऐसे जगह पर ले जाया गया, वो पूरा सफेद था, सब कुछ, टाइल से लेकर के उनको पहनाए गए कपड़े से लेकर के सब कुछ सफेद, और दूर दूर तक जहां वो देख सकते थे सफेदी के अलावा और कुछ दिखाई ही नहीं पड़ता था।
क्योंकि एक तो जेल में थे, वहाँ की लोहे की सलाखों से लेकर के सबको सफ़ेद रंग में डाल दिया गया था और एक ही रंग को देख देख करके कुछ दिनों में वो पागल हो गए थे। तो इसलिए इस दुनिया में आपको जो कुछ भी अच्छा लगता हो, मिलने से पहले दुख होता है और थोड़ा ज़्यादा मिल जाए तब भी दुख होता है। इसीलिए इस संसार में जिसको हम सुख समझते हैं वो तो जैसा कि मैंने पहले कहा सैंडविच जैसा है, पहले भी दुख है, बाद में भी दुख है, बीच में थोड़ा सा सुख है। इसीलिए जो ज्ञानी जन है, जो विवेकी योगी है, वो उस सुख को भी दुख ही बोल देते हैं। क्यों दुख बोलते हैं? क्योंकि जैसे एक बड़ा सा घड़ा है, उस घड़े में दूध भरा हुआ है, उस दूध के घड़े में एक छोटी सी कटोरी में जहर ला करके डाल दिया जाए तो कोई भी बुद्धिमान व्यक्ति होगा वो उसे दूध बोलेगा कि जहर बोलेगा? हाँ जी, जहर ही बोलेगा ना। इसी तरह से जो क्षणिक सुख है उसको भी दुख ही बोलते हैं, और जो मूर्ख व्यक्ति है वो उसी क्षणिक सुख को आनंद बोलते हैं। दो चीजें हो गई, एक हो गया दुख, एक हो गया क्षणिक सुख, तीसरा आनंद अलग है। पर जो बुद्धिमान व्यक्ति है वो क्षणिक सुख को भी दुख बोलता है, और जो मूर्ख है वो क्षणिक सुख को आनंद बोलता है, जबकि आनंद कुछ अलग है। तो जिन साधुओं ने, जिन सन्यासियों ने इस संसार के क्षणिक सुख को, जिसे लोग आनंद समझते हैं, उसका त्याग कर दिया है, ऐसे त्यागियों के, ऐसे सन्यासियों के संप्रदाय को आनंदवार संप्रदाय बोला जाता है। और आगे कह रहे हैं नर नारायण है देवता। हमारे जो देवता है वो नर और नारायण दो ऋषि हैं, उनको हम अपना देवता बताते हैं। और कह रहे हैं गिरी पर्वत सागर नाम, चार नाम पहले हो गए थे, तीर्थ आश्रम वन और आरण्य, अब तीन नाम यहाँ पर है, गिरी पर्वत और सागर। गिरी का अर्थ भी वैसे पहाड़ ही होता है, पर्वत का मतलब भी पहाड़, पर यहाँ गुणों के आधार पर अलग-अलग नाम बताए कि जो पहाड़ों में पर्वतों में रहता हो, प्रतिदिन गीता के अध्ययन में वो लगा रहता हो, ऐसे साधु को जिसकी बुद्धि स्थिर हो गई हो, स्थिर बुद्धि, ऐसे साधु को, ऐसे सन्यासी को गिरी कहा जाता है। और जो साधु, जो सन्यासी सार और असार दोनों को भिन्न भिन्न जानता हो, ऐसे सन्यासी को पर्वत कहा जाता है। जो पर्वतों की तलहटी, तलहटी समझते हैं ना, जैसे पहाड़ की ऊंचाई की शुरुआत, चढ़ाई की शुरुआत जहां से होती है, उसके नीचे जो गड्ढा खोद करके नहीं, उसके निम्न भाग में रहने वाले जो सन्यासी हैं, ऐसे सन्यासियों को पर्वत कहा जाता है। और सागर का तात्पर्य है कि जिसमें आध्यात्मिक ज्ञान की गहराई हो, सागर का लक्षण है ना गहराई, तो जिसमें आध्यात्मिक ज्ञान की गहराई हो अथवा गहरा आध्यात्मिक ज्ञान हो, जिसके अंदर जैसे सागर में मोती होते हैं, इसी तरह से जिसके अंदर ज्ञान रूपी रत्न जिसने संचय कर रखे हो अपने हृदय में, ऐसे सन्यासी को सागर कहा जाता है। और कह रहे हैं कि मुक्त क्षेत्र अलखा नदी तीर्थ, हमारी मुक्ति का जो स्थान है वह अलकनंदा नदी है। ए त्रिजी मन्या जान, ये तीसरी मान्यता है। इन आचार्यों ने कहो आपनो सबे प्रमाण। अब इस तरह से तीसरे जो आचार्य हैं उन्होंने भी अपनी मान्यता बताई। अब चतुर्थ मन्या, मन्या मतलब मान्यता, चौथी मान्यता, इससे पहले तीन दिशा की हो गई है, पूर्व पश्चिम उत्तर की। जो चौथी मान्यता है वो दक्षिण दिशा की है और उनके भी तीन नाम हैं, सात नाम कुल हो चुके हैं। पहली मान्यता के तीर्थाश्रम, दूसरी मान्यता के वन आरण्य, तीसरी मान्यता के गिरी पर्वत और सागर। अब जो चौथी मान्यता है उनके तीन नाम है, कुल मिलाकर दस नाम जो है वो चार मान्यताओं में पूरे हो जाते हैं। तो वो तीन नाम कौन कौन से हैं? पुरी, भारती और सरस्वती। और कह रहे श्रृंगेरी मठ है जाए, हमारे मठ का नाम है श्रृंगेरी मठ। सरस्वती किसको बोलते हैं? जिसका उच्चारण अत्यंत शुद्ध हो और स्वरों के उतार चढ़ाव का जिसको अच्छे से ज्ञान हो। स्वरों के उतार चढ़ाव का मतलब गायन में नहीं, जैसे मान लीजिए जो वेद मंत्र भी होते हैं, वेद मंत्र में विशेष रूप से तीन तरह के स्वर होते हैं जिनको हम उदात्त, अनुदात्त और स्वरित बोलते हैं। उनके उच्चारण का अपना तरीका होता है। तो जिसको स्वरों के, स्वरों का ज्ञान हो, शुद्ध स्वर में बोलने में जो माहिर हो और पंडितों में जो श्रेष्ठ हो, ऐसे सन्यासी को सरस्वती कहा जाता है। और जिसने लौकिक कर्म रूपी भार का परित्याग कर दिया हो, क्योंकि लौकिक कर्म तो भार ही है और इस भार को ढोते जाएंगे, कभी भी ये भार हम उतार नहीं पाते। कैसे उतार नहीं पाते? आजकल यही तो होता है ना। पुराने समय में तो सन्यास की परंपरा थी जिनकी हम चर्चा कर रहे हैं। आज के समय में सन्यास कौन लेता है? पहले तो सबको अनिवार्य था, तीन आश्रम के बाद चौथा आश्रम संन्यास आश्रम सबको अनिवार्य था। पर आजकल क्या होता है, कर्म के भार से इस तरह से दबे हुए हैं कि जब बच्चा प्राइमरी स्कूल में होता है, किस तरह से दबा हुआ है, सोच कैसे बदलती है वो मैं बता रहा हूँ। जब प्राइमरी स्कूल में होता है तो वो सोचता है कि जब हम हाई स्कूल में चले जाएंगे ना तो टेंशन नहीं रहेगा, हाई स्कूल में तो हम बड़े हो जाते हैं, हमारे टीचर भी नहीं डांटेंगे, ऐसा हम सोच रहे होते हैं। फिर जब हम हाई स्कूल में पहुंच जाते हैं तो सोचते हैं कि अरे ये तो सिलेबस ही चेंज हो गया, अब थोड़ा और कठिन है। फिर सोचते हैं कि कॉलेज में चले जाएंगे तो चिंता नहीं होगी, क्योंकि कॉलेज में तो हम कई बार क्या देखते हैं कि बहुत सारे विद्यार्थी, अब हम जब स्कूल में पढ़ते थे हमें तो बड़े भारी भरकम झोला लेकर के जाना पड़ता था, इतनी सारी किताबें लेकर जानी पड़ती थी। कॉलेज में जाने के बाद तो कई बार एक नोटबुक उठाया, एक पेन उठाया और चल दिए। तो हमें लग रहा होता है, जो देखने वाले हैं उनको लग रहा होता है कि अरे कॉलेज में कोई चिंता नहीं है, ना होमवर्क कोई पूछता है, ना कोई कुछ करता है, टीचर भी आते हैं व्हाइट बोर्ड में ब्लैक बोर्ड में कुछ लिखा देते हैं और चले जाते हैं, तो कौन है पूछने वाला, ऐसा हम सोचते हैं दूर से देख करके। जबकि जो पढ़ रहा होता है उसको पता है कि चिंता कितनी होती है। फिर जब हम कॉलेज में पढ़ रहे होते हैं तो उस समय क्या सोचते हैं कि एक बार अच्छी सी प्लेसमेंट मिल जाए, मतलब अच्छी कंपनी में जॉब मिल जाए तो सारी चिंता ही खत्म। फिर जब जॉब लग जाती है, अब तो जीवन कैसे हो जाता है, उस धोबी के गधे की तरह। जीवन कहाँ तक है, नदी तक जाओ, घाट तक, वहां से कपड़ा उठा करके जाओ, फिर वापस वही दौड़ लगी रहती है, तो तब भी सुख नहीं होता। फिर सोचते हैं कि अच्छा अब तो ठीक है, जीवन भर कमाएंगे, साठ बासठ पैंसठ तक जब तक रिटायरमेंट नहीं हो जाती तब तक मेहनत करनी है, बाद में रिटायरमेंट की जो ज़िंदगी है ना वो आराम से जिएंगे। पर जब रिटायरमेंट तक पहुंच, पहुंच गए होते हैं तब तक पता चलता है कि ये जो इंजन है वो अब इसके एक एक पार्ट पुर्जे ढीले हो चुके हैं, कहीं स्क्रू ढीला हो रखा है, घर वाले कहते हैं कि सठिया गए, इसका मतलब क्या है, कहाँ का स्क्रू ढीला है, घुटने के जो ग्रीस हैं वो ख़त्म हो चुके हैं, ठीक है, एक एक इंजन खराब हो चुका है। अब रिटायरमेंट में क्या करेंगे, कुछ नहीं कर सकते। न उस समय में कोई भोग भोगा जा सकता है, न उस समय में कोई धर्म किया जा सकता है, ढंग से दोनों में से कुछ भी नहीं किया जा सकता है। और तृष्णा ऐसी है कि खत्म ही नहीं हो रही। तो भार कैसा है कर्मों का कि हमेशा दबाए रखती है। बचपन बीत गया, जवानी बीत गई, बुढ़ापा भी बीत गया। अब इसी तरह से साथ साथ में ब्रह्मचारी आश्रम से गृहस्थ आश्रम में चला जाता है तो किस चीज का भार है, कमाने का।
कि चलो कमाना है, शादी हो गई, बच्चे हो गए, सोच रहे हैं कि चलो इनको पढ़ा लिखा करके बड़ा कर देंगे, फिर जिम्मेदारी खत्म। बच्चों को पढ़ाया लिखाया, शादी करवा दी, उसके बाद सोचते हैं कि अच्छा शादी कराने से पहले क्या सोच रहे होते हैं कि चलो बच्चों की शादी हो जाएगी ना, हम फ्री हो जाएंगे, हम सेवा में लग जाएंगे, हम ध्यान चितवनी में लग जाएंगे, हम धर्म अध्यात्म में लग जाएंगे। फिर घर में उन बच्चों के बच्चों की किलकारियां गूंजती है तो सोचते हैं कि अब इनको कौन संभाले, क्योंकि बच्चे जॉब पे जाएंगे और इनकी जो जॉब है वो किसकी, अब परमानेंट ड्यूटी हमारी हो जाती है। तो वहाँ फिर से अब और भार उसमें आता जाता है। इन भारों से कभी मुक्ति वैसे नहीं मिल सकती है। और जो इन भारों से, कर्म के भार से मुक्त हो जाए, ऐसे सन्यासी को कहा गया है भारती। और आगे क्या बताया, पुरी भारती और सरस्वती। पुरी किसको बोलते हैं? जो ब्रह्म है वह पूर्ण है। उस पूर्ण ब्रह्म के ध्यान में जो तल्लीन रहे हमेशा, उसको पुरी कहा जाता है। जो ब्रह्म के स्वरूप में हमेशा ही डूबा रहे अथवा उसके ध्यान में डूबा रहे, उसको पुरी कहा जाता है। तो इस तरह से तीर्थ, आश्रम, वन, अरण्य, गिरी, पर्वत, सागर, पुरी, भारती और सरस्वती, इन दसों नामों का अर्थ अभी हमने सुना। चार प्रकार के ब्रह्मचारी की बात की जा रही है और चार संप्रदाय हैं, अभी तो हमने उनकी बात नहीं सुनी है। हंस है, परमहंस है, बहुदक है, कुटीचर है, इन सब का अर्थ हम समझेंगे। कल की चर्चा में हम ये देखेंगे कि पांचवी मान्यता, पांचवी, छठी और सातवीं मान्यता है वो कौन कौन सी है, चार ब्रह्मचारी और चार संप्रदाय, उनका अर्थ क्या क्या है, और साथ में छह दर्शन है। दर्शनों का विषय भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि छह दर्शन के आचार्य एक एक विषय को पकड़ करके बैठे हुए हैं। छत्रसाल जी ने एक बहुत सुंदर बात कही है, उन्होंने समझाया है छह दर्शन के विषय में। वो कहते हैं खट दर्शन छठ अंधन को हाथी। छह दर्शन जो है वो छह अंधों के हाथी की तरह है। अंधों ने हाथी को कैसे देखा, कैसे समझा, उसी तरह से छह दर्शन को समझा जा सकता है। तो वो हम किस तरह से समझ सकते हैं, इन सब की चर्चा सुनेंगे कल। अभी समय पूरा होता है, चौपाई दोहराई। श्रृंगी ऋषि पृथ्वी धराचार्य, टोक भद्रा तीर्थ सार, चौथी मन्या को मतो, सुनियो सबे विचार, सुनियो सबे विचार। बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सद्गुरु महाराज। प्रणाम।